गुरू हर सहाई के हलका विदायक वखेल मंत्री रानागर मीटिंग चोटी के मोन के सित फारम हाउस कोटी राजकड में मुख्या मंत्री पंजाब कैप्टन और अमरेंदर सिंग के सोमवार को ना पहुंचने पर लोगों ने निराशा देखने को मिली क्योंकि सोमवार को बाड़ पीडितों से मिलाकात कर उनकी समस्याओं को जानने के लिए राजजे के मुख्य मंत्री कैप्टन अमरेंदर सिंग के गुरू हर सहाई में कोटी राजकड में पहुंचने का एक प्रोग्रम रखा गया था और उसके बाद जलालाबाद जिमनी चुनाव के लिए कांग्रस प्रत्याक्षी रामेंडर आवला के नामांक अनपट्र दाकिल करवाने के लिए कोटी राजगड में सम्रत्कों के साथ एकत्र होने जलालाबाद में पहुंच रहा था उन बैटकों ने सभी बार रैली का रूपधारन किया मगर आज सोँ बार को मुख्यमंत्रि के आने के रखेगे प्रोग्रम में राणा चोटी वेकंसी बकरों की गिंती काफी कम क्यों रही यह बाद सवालों के गेरे में चीपी हुई है गुरू से मुख्यम मंत्री के ना पहुंचने समंदी बात चीत करते हुए कैबनेट मंत्री राणा गुरमेज सिंग सोधी ने बताया कि मुख्यम मंत्री कैप्टनम बरेंद सिंग के आने की तैयारियां पूरी थी मगर चंडी कड़वे अने शेरों में मौसम खराब बारिश होने के कारण जहाज उड़ाने की मंचूरी ना मिलने पर मुक्य मंट्री नहीं पहुन सके हैं राना सोडी ने बताया कि कांगरस प्रतियाक्षी रामेंडर आपला के साथ वै और राज्य सरकार के चार कैबनेट मंत्री भी उनके साथ चलालाबाद में नामाकन पत्र दाकिल करवाने के लिए चाह रहे हैं जिसके लिए लोग हजारों की संख्या में एकत्र हुए हैं और उनके साथ पर मिंदर आवना के नामाकन पत्र दाकिल करवाने के लिए जा रहे हैं फिरा मिंदर आवला भारी मतों से चीत हासिल करेंगे सारा कैबिनेट ता नाल चले हैं चार मिनिस्टर ता पिछे बैठे हैं मैं नाल पंजीवां बैठे हुए ठीक है तो किस तरह रिख दे तुसी आवला साथ दे इस एलेक्शन का एक सो एक परसंट जेते तुसी महौल विख्या है सारिया ब्राद्रियों लोग खड़े ने राए देवा न्यूस के लिए फिर रोजपूर से सुक्चैन सिंग की रिपोर्ट